जबलपुर के नेताजी सुभाष चंद्र बोस सेंट्रल जेल में सोमवार की रात उस समय हड़कंप मच गया जब नाइट शिफ्ट में ड्यूटी के लिए पहुँचे एक जेल प्रहरी से सर्चिंग के दौरान 10 पुड़िया गांजा बरामद हुआ। पकड़े जाने के बाद आरोपी प्रहरी ने चेकिंग स्टाफ से विवाद करते हुए भागने का प्रयास किया, लेकिन मौके पर प्रहरी को दबोच लिया गया। मामले में चेकिंग स्टाफ ने गांजे की स्मगलिंग के पूरे घटनाक्रम की वीडियोग्राफी की और अधिकारियों को भेज दी। जेल परिसर में लगे कैमरे जेल मुख्यालय से लिंकअप है, इसलिए मामले ने तूल पकड़ लिया है। भोपाल के जेल अफसरों ने तत्काल जबलपुर जेल अधीक्षक समेत सभी जिम्मेदार अधिकारियों को मौके पर पहुँचने के निर्देश दिए। देर रात से लेकर सुबह तक चली कार्रवाई के बाद आरोपी प्रहरी को सस्पेंड कर विभागीय जाँच के आदेश जारी कर दिए गए हैं। सूत्रों के मुताबिक सेंट्रल जेल में रात्रि पहरे के लिए रात दो बजे से सुबह छह बजे तक प्रहरी राजेंद्र राठौर की ड्यूटी थी और सोमवार की रात राजेंद्र जैसे ही जेल गेट के अंदर पहुँचा तो चेकिंग कर रहे प्रहरी बिंदु विश्वकर्मा ने उसकी तलाशी ली तो राजेंद्र के बेल्ट के बक्कल से एक कागज की पुड़िया बाहर निकली हुई दिखाई दी, जिसके बाद बिंदु को शक हुआ और उसने राजेंद्र से बेल्ट उतारने के लिए कहा, लेकिन राजेंद्र ने विवाद शुरू कर दिया। इसी बीच चेकिंग स्टाफ के दूसरे प्रहरियों ने राजेंद्र को घेर कर पकड़ा और बेल्ट उतार कर चेक किया तो बेल्ट में डबल लेयर मिली और जिसके अंदर से एक के बाद एक दस गांजे से भरी हुई पुड़िया निकली। सूत्रों के अनुसार जेल के अंदर गांजे की एक पुड़िया एक हजार रुपये में बिकती है, इसलिए राजेंद्र के पास से जब्त की गई दस पुड़ियों की कीमत दस हजार रुपये आकी गई है। प्रहरी राजेंद्र को गांजे के साथ पकड़ा गया और उसे निलंबित कर विभागीय जाँच कराई जा रही है।
जैसा कि आपको पता है कि जेल की सुरक्षा बिंदु कुछ हैं जो चेक पॉइंट हैं, हमारा प्रयास रहता है सब जगह कोई ऐसी अवैध वस्तु अंदर ना जाए, चाहे बंदी हो चाहे कर्मचारी हो। बाहर हमारा एक तलाशी गार्ड रहता है हर गार्ड के साथ में, और ये गार्ड हमारी जो ड्यूटियाँ बदलती हैं वो छः छः बजे, दस बजे, दो बजे इस प्रकार से बदलती हैं। तो कल की रात कल की रात हाँ दस बजे, जब दस से दो की ड्यूटी में जब दो बजे का गार्ड बदल रहा था तो दो से छः की ड्यूटी वाले गार्ड में राजेंद्र राठौर ये कर्मचारी था, जिसने जो तलाशी जब उससे ली गई तो उसे गांजा बरामद हुआ। चार पाँच पुड़ियाँ थी जिसमें दो चार पाँच ग्राम रहे होंगे सब में। इस प्रकार से उसे, ये भूतपूर्व एक तो सैनिक है, ये भूतपूर्व सैनिक है तो ये और परीक्षा अवधि में है। हमने कार्रवाई ये की है कि सबसे पहले तो इसको सस्पेंड कर दिया, ये तो विभागीय जांच की कार्रवाई है। इसके साथ साथ में हम जिला सैनिक कल्याण बोर्ड जहाँ से ये पेंशन और दूसरे लाभ ले रहा है वहाँ पर ये ब्लैक लिस्टेड होंगे, वहाँ पर हम जानकारी भेज रहे हैं। और तीसरा, परीक्षा अवधि की हमारी एक वार्षिक जो एनुअल जो मीटिंग और समिति रहती है, जो ये डिसाइड करती है कि कौन कर्मचारी रखने लायक है नौकरी में और कौन नहीं। परीक्षा अवधि प्योर टेम्परेरी रहती है, वो समिति में मामला जाएगा, वो समिति डिसाइड करेगी नौकरी लायक है भी या कि नहीं।
ब्यूरो रिपोर्ट, khabar madhya pradesh.